एक पिता की रुला देने वाली कहानी किसी गाउं में एक बुढ़ा वैक्ती अपने बेटे और बहु के साथ रहता था परिवार सुखी संपन था, किसी तरह की कोई परिशानी नहीं थी बुढ़ा बाप जो किसी समय अच्छा खासा नौ जावान था आज गुढ़ापे से हार गया था, चलते समय लड़कडाता था अब तो लाठी की जरूरत पढ़ने लगी थी चहरा जुरियों से भर चुका था, बस अपना जीवन किसी तरह वैतित करता था घर में एक चीज अच्छी थी कि साम को खाना खाते समय पूरा परिवार एक साथ टेबल पर बैठ कर खाना खाता था एक दिन ऐसे ही साम को सारे लोग खाना खाने बैठे थे बेटा आफिस से आया था, भूक जादा थी इसलिए जल्दी से खाना खाने बैठ गया और साथ में बहु और एक बेटा भी खाने लगे बुड़े हाथ जैसे ही थाली उठाने को हुए थाली हाथ से छिटक गई और थोड़ी दाल टेबल पे गिर गई बहु बेटे ने घ्रीना द्रिष्टी से पिता की और देखा और फिर से अपना खाना खाने में लग गए बुड़े पिता ने जैसे ही अपने हिरते हाथों से खाना खाना शुरू किया तो खाना कभी कपड़ों पे गिरता तो कभी जमीन पर बहु ने चुड़ते हुए कहा हे रां कितनी गंदी तरह से खाते हैं मन करता हैं इनकी थाली किसी अलग कोने में लगवा देते हुँ बेटे ने भी ऐसे सीरह लाया जैसे पतनी की बात से सहमत हो नन्हा पोता यह सब मासूमियस से देख रहा था अगले दिन पिता की थाली उस टेबल से हटा कर एक कोने में लगवा दी गई पिता की डबडबाती आखे सब कुछ देखते हुए भी कुछ बोल नहीं पा रही थी बुढ़ा पिता रोज की तरह खाना खाने लगा खाना कभी इधर गिरता कभी उधर छोटा बच्चा अपना खाना छोड़कर लगातार अपने दादा की तरफ देख रहा था मा नहीं पुछा क्या हुआ बेटे तुम दादा जी की तरफ क्या देख रहे हो और खाना क्यों नहीं खा रहे बच्चा बड़ी मासूम्यत से बोला मा मैं सीख रहा हूँ कि व्रीधों के साथ कैसा वहवार करना चाही जब मैं बड़ा हो जाओंगा और आप लोग बुड़े हो जाओगे तो मैं भी आपको इसी तरह कोने में खाना खिलाया करूंगा बच्चे के मुझ से ऐसा सुनते ही बेटे और बहुत दोनों काप उठे सायद बच्चे की बात उनके मन ने बैठ गई थी क्यूंकि बच्चे ने मासूम्यत के साथ एक बहुत बड़ा सबक दोनों लोगों को दिया था बेटे ने जल्दी से आगे बढ़कर पिता को उठाया और वापस टेवल पे खाने के लिए बठाया और बहु भी भाग कर पानी का गिलास लेकर आई कि पिता जी को कोई तकलिफ ना हो तो मित्रो मा बाप इस दुनिया की सबसे बड़ी पुंजी है आप समाज में कितनी भी इज़त कमाले या कितना विधनी कठा करने लेकिन माबाप से बड़ा धन इस दुनिया में कोई नहीं है यही इस कहानी की सिच्छा है